हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy परिवार में। दोस्तों आज की इस क्लास में आप नया चैप्टर सीखेंगे। आ, क्लास सेवन्थ के एनसीईआरटी मैथ में चैप्टर नंबर सेवन होगा, जिसका नाम है त्रिभुजों की सर्वांगसमता। देखो यार, ये सर्वांगसमता वर्ड क्या है, समरूपता क्या है, इसके बारे में कुछ हम गहन अध्ययन करेंगे, प्रैक्टिकली आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो ज़रा आप ध्यान से देखो, आपके सामने क्या है। ये दो डिब्बी रखी हैं इंक की, दिख रही ना? इनको ऐसे करके भी देख लो, दिख रही। इन दोनों में आपको एक चीज़ अंतर नज़र आ रहा होगा, कोई है कोई अंतर क्या? दोनों एक जैसे हैं ना, एक जैसे ढक्कन है, एक जैसे लाल पीला बना है, एक जैसे बूंद बना है, एक जैसे यहाँ पे देखो लिखा भी है हंड्रेड एम एल, इसमें भी, इसमें भी, सब कुछ वही है ना। तो ये डिब्बी कौन सी है, ये डिब्बी कौन सी है आपको पता है? ये डिब्बी सर्वांगसम है। क्या है ये? सर्वांगसम है, जिन्हें इंग्लिश में Congruence बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Congruence बोलते हैं। C O N G R U E N C E, ठीक ना? बात समझ में आई? अगर मैं आपके सामने दूसरा एग्जाम्पल पेश करता हूँ, इसको हटा दो, इधर साइड में कहीं रख दो। दूसरा एग्जाम्पल ये देखो आप, ये दोनों में कोई अंतर लग रहा है आपको? कलर में या लंबाई में, मोटाई में कुछ अंतर लग रहा है? नहीं ना। देखो कहीं भी बनावट देख लो, यहाँ भी दरार टाइप का है, यहाँ भी है, इसमें भी एक टांगने वाला लगा है, इसमें भी लगा है, है ना। इसमें इधर हल्का कट है, इधर भी है। मतलब ये दोनों क्या हैं? ये दोनों क्या हैं? ये दोनों सर्वांगसम है कि समरूप है? सर्वांगसम है। सर्व अंग सम मतलब सभी अंग एक समान। अगर ये अंगुली इतनी बड़ी है तो ये भी इतनी बड़ी रहे, या अंगुलियां सर्वांगसम नहीं है, समरूप हैं। समरूप क्यों है? क्योंकि इनमें कट देखो तीन बना है ना, इसमें भी बना है, लेकिन ये बराबर नहीं है। बराबर होती तो सर्वांगसम कही जाती। तो ये समरूप है लेकिन सर्वांगसम नहीं है। बात समझ गए ना? ठीक। लेकिन अगर हम ऐसे बोलें, ये अंगुली इस हाथ की और इस हाथ की अंगुली कनगुरी छोटकी वाली, तो ये क्या है? ये सर्वांगसम है, ये एकदम बराबर होंगी। अगर इनको दोनों को मिलाएं तो ये क्या है? देखो एकदम बराबर है, सर्वांगसम है, ये सर्वांगसम है, लेकिन ये आपस में सर्वांगसम नहीं है एक हाथ की। दूसरा एग्जाम्पल और भी देख लो, ढेर सारे एग्जाम्पल हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। ये दोनों एग्जाम्पल देख लो, ये दोनों क्या है? ये भी दोनों क्या हैं? ये दोनों सर्वांगसम हैं, क्योंकि दोनों एक समान है। टोपी भी वैसे है, कैप भी देखो उसी कलर में भी है, बाकी वगैरह जो भी चीज़ें लिखी पड़ी सब हैं वैसे हैं, एकदम सेम सेम। यानी ये क्या है? सर्वांगसम है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि भैया ये सर्वांगसम है सब, तो समरूप क्या होता है? तो मैं उसको भी यहीं पे दिखा दूंगा समरूप क्या होता है। जैसे मैंने ये डिब्बी इसमें का ले लिया, इसमें का ये ले लिया, तो ये दोनों क्या है? समरूप हैं। ये दोनों क्या हैं? समरूप हैं। अब ये सर्वांगसम नहीं है, ये समरूप हैं।
समरूप का मतलब ये कि इसमें भी एक ढक्कन लगा है, इसमें भी एक ढक्कन लगा है, इसकी टंकी थोड़ा बड़ी है, इसकी टंकी थोड़ा छोटी है, लेकिन है उसी रूप की, है उसी रूप की, काम वही करती है, ये भी ये भी, इसमें ज़्यादा आता है, इसमें कम आता है, कलर से कोई मतलब नहीं है। बात समझ रहे हो ना? तो ये होता है क्या, सर्वांगसम और समरूप में अंतर। आप समझ गए कि नहीं समझ गए? कमेंट करके जरूर बताना सर्वांगसम और समरूप क्या होता है। समरूप को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बता देता हूँ। समरूप को इंग्लिश में कॉन्ग्रुएंट बोलते हैं। इंग्लिश में भी देख लो आप लोग, ये सर्वांगसम है, Congruence होता है, समरूप मतलब कॉन्ग्रुएंट होता है। इनमें थोड़ा सा अंतर होता है, R U E N T होता है, इसमें R U E N C होता है। समरूप मतलब एक प्रकार से आप समझ लो भैया सिमिलर, ठीक है। सर्वांगसमता की एक परिभाषा समझ लो जो किताबी परिभाषा है। किताबी परिभाषा ये कहती है कि जब एक आकृति दूसरी आकृति को हाँ पूरा पूरा ढक लेती है तब वो क्या कहलाती है, समरूप, ओ सॉरी सर्वांगसम आकृतियाँ कहलाती हैं। अक्स, देखो जब एक आकृति का अक्स यानी कि ट्रेस कॉपी दूसरी आकृति को पूरा पूरा ढक ले तो इसे सर्वांगसम आकृति कहते हैं। मतलब ये आकृति अगर काट करके इसके ऊपर रख दें तो ये पूरा पूरा इसको ढक ले, दिखे ना कहीं, तो वो क्या कहलाएगी, वो सर्वांगसम कहलाएगी। जैसे ये डिब्बी देख लो एग्जाम्पल के लिए, इसको बार बार ला रहा हूँ। अगर मैं इस डिब्बी के ऊपर ये डिब्बी चढ़ा दूँ, ये देखो, और इसको पूरा पूरा ढक ले, कहीं से दिखे ना, देखो दिख रहा है क्या कहीं से, बोलो दिख रहा है? अगर सही से बैठ गया, मेरे रखने में गलती ना हुई, तो आप नीचे वाले डिब्बी का एक पार्ट नहीं देख पाओगे कहीं से। दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना? इसको ऊपर कर दो तब नीचे वाली नहीं दिखेगी, कहीं से भी नहीं दिखेगी, हल्का भी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये दोनों सर्वांगसम है। लेकिन अगर हम बोलें कि भैया इस डिब्बी के ऊपर इसको चढ़ा दो, मतलब आप समझ रहे हो, भेड़ के ऊपर हाथी, तो ये देखो नीचे वाली डिब्बी तो नहीं दिख रही है, लेकिन अगर आप इसको इसके ऊपर करोगे तो इसको पूरा पूरा नहीं ढक रही है, नीचे वाली डिब्बी दिख रही है, दिख रही है ना। तो ये आकृति इस प्रकार की क्या है, ये सर्वांगसम नहीं है, ये समरूप है लेकिन सर्वांगसम नहीं है। सर्वांगसम का मतलब ये है कि अगर उन दोनों आकृतियों को जिनको आप सर्वांगसम बता रहे हैं उनको एक दूसरे के ऊपर रखें तो वो पूरा पूरा ढक लें एक दूसरे को, कहीं से भी दिखे ना, तो वो सर्वांगसम होती है, अन्यथा समरूप कहलाती है। जैसे दोनों हथेलियाँ क्या हैं, ये ये क्या है, ये सर्वांगसम है। इनको अगर ऐसे आप करोगे, ऐसे करके करोगे तो नीचे वाली कहीं दिखेगी अंगुली, नीचे वाली कहीं दिखेगी, अंगूठा छोड़ के, अंगूठा क्योंकि सीधा सीधा वैसे नहीं बैठेगा हमारा, फिलहाल हो सकता है आपका हो जाए। तो देखो और सभी अंगुलियों में चारों में देखो नीचे वाली दिख रही है क्या? अब अगर सही से आप रख पाए हो तब, नहीं रख पाए हो तो अलग बात है, नहीं दिख रही ना, मतलब मैंने दोनों हाथ को नीचे ऊपर रखा है, अगर अंगुलियों को आप ध्यान से देखो तो नहीं दिख रहा है ना। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये समरूप नहीं है, सर्वांगसम है, समझ गए ना। लेकिन हाँ अगर मैं बोलूँ ये अंगुली इसके क्या है, तो ये समरूप है, सर्वांगसम नहीं है, क्योंकि ये छोटी है ये बड़ी है, लेकिन इसमें भी जैसे बना, इसमें बना, इसमें भी बना, इसमें भी बना है, समझ रहे हो ना। तो ये होता है सर्वांगसम और समरूप की पूरी कहानी।